So as per the audience demand, here's the video for you all. आप लोग जानना चाहते थे कि अगर आप लोग Policy Bazaar के ipo में invest करते हैं तो कितना listing gain, कितना profit आपको मिल सकता है, लेटेस्ट GMP क्या चल रहा है, और जितनी भी डिटेल्स आपको इस ipo में invest करने से पहले चाहिए वो सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अब सबसे पहले हम एक चीज़ देखने वाले हैं कि जो ये Policy Bazaar का ipo है, एक तारीख से आप इसमें बिड प्लेस कर सकते थे फर्स्ट ऑफ नवंबर से, और लास्ट डेट है थर्ड ऑफ नवंबर। अब आपके पास सिर्फ एक दिन रह गया है इसके अंदर अपना बिड प्लेस करने का, वो है आज का। तो अभी मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं कि डे टू तक का जो मेरे पास यहाँ पे डेटा अपडेटेड है शाम के पांच बजे तक का, तब तक इसमें सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्या है। अब ये सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्या होता है, देखिए अगर आपको listing gain चाहिए तो listing gain के लिए आपको दो चीजों के ऊपर ध्यान देना है। मैंने आपको कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, Policy Bazaar और पैसा बाजार दोनों के ऊपर डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन दी है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आई बटन पे लिंक है, उस वीडियो को आप जाके देखिए, आपको कंपनी का बिजनेस मॉडल डिटेल में समझ में आ जाएगा कि कंपनी की Insurance के अंदर और लोन्स के सेगमेंट के अंदर मोनोपोली है। तो मार्केट में अगर एक कंपनी के पास मोनोपोली है तो ना सिर्फ ipo में वो अच्छा करने वाली है, आपको आने वाले टाइम में भी उस कंपनी की बहुत ट्रिमेंडस ग्रोथ दिख सकती है। तो यहाँ पे listing gain के लिए जैसे मैंने आपको बोला दो चीजें चाहिए। पहले हमें चाहिए कि उसका सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्या चल रहा है, वो ओवर सब्सक्राइब्ड होना चाहिए, और जितनी जल्दी ओवर सब्सक्राइब्ड होगा उतने ज्यादा चांसेस हैं listing gain के। और दूसरा उसका GMP भी अच्छा होना चाहिए। तो GMP मतलब GreyMarketPremium, अभी मैं आपको बताने वाला हूं दोनों के बारे में। तो जब हम ओवर सब्सक्रिप्शन की बात कर रहे हैं, डे टू पे ही यहां पर जो मुझे दिख रहा है 1.59 टाइम्स ये सब्सक्राइब हो चुका है। अब जितना ज्यादा सब्सक्राइब होता जाएगा, यहां पे आपको ipo प्रेडिक्टर दिखाएगा कि इसके listing gain के चांसेस उतने ज्यादा हैं। अब आपको क्योंकि listing gain के चांसेस ज्यादा दिख रहे हैं, so you can definitely apply for this. यहां पे अब ये डे टू की बात करें, डे थ्री में आपको ये स्टेटस बदलता हुआ दिखेगा, तो ये सब्सक्रिप्शन ज्यादा भी हो जाएगा। जैसे जैसे टाइम बीतेगा वैसे वैसे लोग और ज्यादा अपना ipo में बिड प्लेस करेंगे और आपको सब्सक्रिप्शन स्टेटस ज्यादा दिखेगा। तो एक चीज तो हो गई कि ओवर सब्सक्रिप्शन होना चाहिए। अब देखिए listing gain जितना ज्यादा आपको चाहिए, आपको ये देखना है कि उसमें ओवर सब्सक्रिप्शन भी उतना ज्यादा होना चाहिए। और दूसरी चीज, अभी इस वक्त जिस वक्त मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं, आपको मैं बताना चाहूंगा जो लेटेस्ट GMP चल रहा है वो इसका है डेढ़ सौ रुपए के आसपास। अब डेढ़ सौ रुपए का मतलब क्या हुआ, GMP का मतलब क्या होता है? अगर यहां पे आप देख रहे हो कि नौ सौ अस्सी रुपए का शेयर प्राइस है प्लस डेढ़ सौ, लोग इसके डेढ़ सौ रुपए ज्यादा देने के लिए रेडी हैं आज की रेट में GreyMarket के अंदर। अब जितना ज्यादा लोग पैसा ज्यादा देने के लिए रेडी होंगे उतना ज्यादा चांस है कि आपको उतना ज्यादा listing gain मिलेगा। तो ये तो बात हुई listing gain की। इसके बाद भी मुझे आपको कुछ और भी डिटेल्स देनी है, बट मैं आपको एक गुड न्यूज़ भी देना चाहता हूँ। वो गुड न्यूज़ क्या है, देखिए हमारे चैनल पे हमारा प्रयास क्या रहता है कि हम आप लोगों को फाइनेंशियली एजुकेट करें कि आप लोग फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो पाए।
सो, एक गुड न्यूज़ मुझे आपको देनी थी कि आपने bank of baroda की न्यू एप्लीकेशन के बारे में तो ज़रूर सुना होगा कि bank of baroda ने अभी हाल ही में अपनी एक नई एप्लीकेशन लॉन्च करी है जिसका नाम है bob World. अब आप bob World पे फ्री में अपना डिजिटल सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं, वो भी तीन सिंपल स्टेप्स के साथ। देखिए, पहले लोगों को बैंक पे जाना पड़ता था, लाइनों में लगना पड़ता था, फिर जाके उनका अकाउंट खुलता था सेविंग अकाउंट। अब यहाँ पे आप घर बैठे बैठे ऑनलाइन अपना फ्री में डिजिटल सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। इसके साथ साथ जब आपका सेविंग अकाउंट खुलेगा तो आपको ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की फ्री सब्सक्रिप्शन भी मिलेगी, जैसे कि एरोस now और अमेजॉन प्राइम। आप यहाँ पे बहुत आसानी से अपनी एफडी और आरडी भी बुक कर सकते हैं और आपको bob World के ऊपर 200 से ज़्यादा बैंकिंग सर्विसेज भी मिल रही हैं। आप यहाँ पे अगर लोन लेना चाहें तो आप मुद्रा लोन और शिशु मुद्रा लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस KhushiyonKaTyohaar पर आप सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए और bob World के साथ सिंपल स्टेप्स को फॉलो करते हुए अपना घर बैठे बैठे फ्री में डिजिटल सेविंग अकाउंट खोलिए। अब ये तो हुई सेविंग अकाउंट आप किस तरीके से खोल सकते हैं। अब सेविंग अकाउंट के साथ साथ हम बात कर रहे थे policy bazaar की, तो अब policy bazaar के बारे में जो मुझे आपको और डिटेल्स देनी थी वो ये है, इसे बड़े ध्यान से समझिए। देखिए, Insurance एक ऐसी सेक्टर है जो लोगों की ना वांट नहीं है, डिजायर नहीं है। लोगों को कहीं वेकेशन पे घूमने नहीं जाना कि वो सोचेंगे हमें पैसे खर्च करने नहीं करने। आप घर से बाहर निकलते हो गाड़ी लेके, तो आपको अपनी मोटर के लिए, आप चाहे गाड़ी चला रहे हो, चाहे मोटर बाइक चला रहे हो, आप चाहे स्कूटर चला रहे हो, चाहे स्कूटी चला रहे हो, आपको Insurance चाहिए, ये नीड है। अच्छा, लोग तो चालान कट जाएगा इसके डर से भी Insurance लेते हैं, तो लोग तो Insurance ले रहे हैं और जितना ज़्यादा लोग अवेयर हो रहे हैं उतना ज़्यादा वो ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं कि हमें ऑनलाइन ही Insurance मिल जाए। ये तो वही सिर्फ मोटर की बात। अब हम लाइफ की बात करें, लोग अवेयर हो रहे हैं कि हमें टर्म Insurance चाहिए। लोग समझ रहे हैं कि हॉस्पिटल्स का इतना ज़्यादा बिल आ रहा है, रोज़ नई नई तरीके की बीमारियां आ रही हैं, तो लोग मेडिकल Insurance भी ले रहे हैं। सो इन सारे Insurance की आपको क्या लगता है अभी आने वाले टाइम में मार्केट कैसी है? आपको जो लगता है आप वो सोचिए। देखिए, अगर आपको लगता है आने वाले टाइम में ऑनलाइन सेक्टर बूम करेगा, लोग और ज़्यादा ऑनलाइन Insurance लेंगे और जैसे जैसे लोग अवेयर होंगे, India में लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है। पहले लोग Insurance को लग्जरी समझते थे, बट अभी से उन्हें समझ आ रहा है कि Insurance नहीं है तो हम परेशानी में फंस सकते हैं, हमारे पास जो सेविंग अकाउंट में पैसा है ना वो भी चला जाएगा अगर Insurance नहीं होगा तो। तो Policy Bazaar Insurance बेच रहा है। इसके साथ साथ जैसे हमारी इकॉनमी बढ़ रही है आगे, लोगों को लोन्स चाहिए। अब पैसा बाजार पे जाके लोग लोन्स भी ले सकते हैं। तो दोनों ही सेगमेंट्स को अगर आप समझ पा रहे हैं, ये बूमिंग सेक्टर्स हैं, तो आप बिजनेस को समझते हुए हमेशा अपना पैसा लगाइए। वॉरेन बफे की अप्रोच को याद करिए कि अगर आपको बिजनेस समझ आ रहा है तभी आप उसमें पैसा लगाइए। अगर हमें लग रहा है कि भाई बस मार्केट में हाइप बहुत ज्यादा है और बिजनेस उसका इतना अच्छा नहीं है, कंपनीज फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं है, then आपको पैसा नहीं लगाना चाहिए। बट हमने फंडामेंटल एनालिसिस करी थी इससे पहले वाली वीडियो में, I hope आपने वो वीडियो देखी होगी, अदरवाइज आप आई बटन पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं।
एंड राइट now आपको सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर है, डेटा आपके सामने है, सब्सक्रिप्शन स्टेटस आपके सामने है, GMP आपके सामने है। So what do you think, क्या आपको इसके ipo में invest करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? आपकी जो राय है नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। फाइनली आप अपने डीमेट अकाउंट में जाके बहुत आसानी से सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके अगर आप इस ipo के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। एंड आप जैसे ipo के लिए अप्लाई कर देंगे, you will see कि आपके पास भीम एप्लीकेशन पे आपकी यूपीआई से वहां पे रिक्वेस्ट आएगी, आपको उसे अप्रूव करना है एंड that's it, आपने ipo के लिए अप्लाई कर दिया। So you can place your bid for the ipo and all the very best कि आपको बहुत अच्छे listing gains मिले। फाइनली आपको क्या लगता है कि आपको अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता लगे Policy Bazaar के ipo के बारे में, listing gain के ऊपर और यहाँ पे GMP क्या चल रहा है। इसके साथ साथ मैंने आपको bob World के बारे में बताया। bob World पे अगर आपको अपना फ्री डिजिटल सेविंग अकाउंट खोलना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। I will see you in the next video. Till that time, you go self made.